दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम न्यूज़ मंथन के साथ मैं Urmilesh. सुप्रीम कोर्ट ने पत्रकारों के मामले में एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया की जो टीम मणिपुर गई थी और जिसके खिलाफ दो दो एफआईआर वहाँ दर्ज किए गए और इसके बाद मणिपुर सरकार पुलिस एक्शन में आ गई। यहाँ तक कि मणिपुर के चीफ मिनिस्टर ने स्वयं प्रेस कॉन्फ्रेंस में पत्रकारों के खिलाफ बहुत सारी बातें कहीं, ऐसी टिप्पणियाँ की जो आपत्तिजनक थीं, क्योंकि वो अभिव्यक्ति की आज़ादी का गला घोंटने जैसी थी। पत्रकारों पत्रकारों के ऊपर गलत आरोप मढ़े गए और ऐसा लगा जैसे गुनाहगार पत्रकार हैं। मणिपुर में जो कुछ गड़बड़ हुआ है उसके लिए पत्रकार गुनाहगार हैं, सरकार नहीं। तो सरकार ने अपनी नाकामियों को, इतने महीनों से जो नाकामियाँ उसकी थी, उनको छुपाने के लिए एक तरह से एक बहाने के तौर पे एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया की उस टीम को निशाना बनाया जिसमें देश के तीन वरिष्ठ संपादक गए थे। भारत भूषण थे जो हिंदुस्तान टाइम्स टेलीग्राफ में एडिटर रह चुके हैं, संजय कुमार, संजय कपूर, सॉरी संजय कपूर थे जो हार्ड न्यूज़ के संपादक हैं, और सीमा गुहा जो एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं। सीमा मुस्तफ़ा जो एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया की प्रेसिडेंट हैं, उनको भी इस मामले में लपेटा गया, एफआईआर में उनका भी नाम था। लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की अगुवाई वाली बेंच ने शुक्रवार को इन पत्रकारों को जबरदस्त बहुत बड़ी राहत दी है, एक तरह से प्रोटेक्शन दिया है, संरक्षण दिया है, और साथ में यह भी कहा है कि फ्री स्पीच को इस नाम पे नहीं कुचला जा सकता कि किसी पत्रकार ने, किसी रिपोर्टर ने कोई गलती की है अपनी रिपोर्टिंग में। और दरअसल आपको मैं बता दूँ दोस्तों कि एडिटर्स गिल्ड गिल्ड of India की मणिपुर पर जो रिपोर्ट है उसमें पूरी रिपोर्ट में कोई गलती इस टीम ने नहीं मानी है, सिवाय एक गलती के जिसका करेक्शन तत्काल कर दिया गया था, कुछ ही घंटे के बाद उसको ठीक कर दिया गया था, और वो थी एक कैप्शन की, एक शीर्षक लगाने की, किसी चित्र की, किसी ग्राफिक की। और सब जानते हैं संपादकीय काम से जो वाकिफ लोग हैं, जो जर्नलिज्म के काम से वाकिफ लोग हैं, कि उसमें जो रिपोर्ट करने वाले लोग होते हैं शायद उनका बहुत महत्वपूर्ण रोल नहीं होता, लेकिन फिर भी इसको करेक्ट किया गया। उसी को बहाना बनाकर, उसी को मुद्दा बनाकर इतने जबरदस्त किस्म के एफआईआर दर्ज कराए गए टीम पर। एक सौ तिरपन ए लगाया गया, वो भी धारा लगा दी। शासन प्रशासन ने पता नहीं कैसी पड़ताल की। अगर कोई एनजीओ या कोई इंडिविजुअल जो अपने को सोशल वर्कर कह रहा है या कोई भी हो व्यक्ति, अगर मान लीजिए एफआईआर कराते भी है तो प्रशासन का काम है, पुलिस का काम है, जो इन्वेस्टिगेशन करने वाली एजेंसीज हैं उनका काम है कि वो देखें कि कौन सी धारा इस पर लगती है, कौन नहीं लगती है। 153 ए जिसमें तीन साल की कठोर सजा है और इसके अलावा उसमें बहुत सारा उस पर थोपा जा सकता है फाइन भी। एक सौ तिरपन ए का मतलब होता है कि समुदायों में, समाजों में जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर, भाषा के आधार पर विद्वेष पैदा करना, शत्रुता पैदा करना, यानी ये जो संपादक हैं वहां पर शत्रुता पैदा करने गए थे, असलियत बताने नहीं गए थे, कहने का यह मतलब था उनका। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने पिछली दो सुनवाइयों में अगर आप देखें और कल की सुनवाई जो सुप्रीम कोर्ट में है और जो आब्जर्वेशन आया है माननीय मुख्य न्यायाधीश और अन्य लोगों का, वो जबरदस्त है और इतना बड़ा प्रोटेक्शन पत्रकारिता को और पत्रकारों को देता है, एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया को देता है कि जो एक नजीर बन सकता है, जिसमें ये जो कहा गया है ऑब्जर्वेशन में, और मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि निश्चित रूप से ये आगे भी सिलसिला जारी रहेगा कि भाई आप कोई किसी पत्रकार से कोई अगर एरर या कोई गलती अगर होती है मान लीजिए, उसके आधार पर उसको 153 ए का आप अभियुक्त नहीं घोषित कर सकते। तो पत्रकारिता के पक्ष में एक महत्वपूर्ण ऑब्जर्वेशन है माननीय सुप्रीम कोर्ट का और मणिपुर सरकार के जो उसके मन में जो था, जो उनकी मंशा थी, वो निश्चित रूप से उसको एक तरह से उस पर लगाम लगाने की एक शुरुआत हुई है। Let us सी कि आगे क्या होता है। और मीडिया की दूसरी जो बड़ी खबर है वो ये कि इंडिया अलायंस ने देश के विभिन्न टीवी चैनलों के 14 जो एंकर हैं, काफ़ी विवादास्पद एंकर ये हैं, उनको एक तरह से उनका बायकॉट करने का फैसला किया है इस सप्ताह। और इसको बाद में कांग्रेस के प्रवक्ता पवन खेड़ा ने स्पष्ट किया कि ये मीडिया में जो बात कही गई है कि बायकॉट, ये बायकॉट शब्द उपयुक्त नहीं है। दरअसल हमने इन एंकर्स के साथ असहयोग का फैसला किया है, हम इनके साथ नॉन कोऑपरेशन कर रहे हैं, सविनय असहयोग कर रहे हैं, ये शब्द भी उन्होंने यूज की, यूज किया। और उनका कहना है कि ये उनके जो पत्रकारिता के का जो आचरण उनका है वो बिल्कुल गलत है, वो सत्ता के साथ खड़े हैं, सत्ता का ढोल पीटते हैं, इसलिए हम ऐसा हमने किया है। बाकी उनसे हमारी व्यक्तिगत कोई रंजिश नहीं है, हमारे अलायंस की नहीं है, हमारी पार्टी की नहीं है, इस तरह की बात उन्होंने कही। लेकिन दोस्तों, ये भी जो घटना हुई है, मैं समझता हूँ कि आ, आ, पहली बार टेलीविज़न के इतिहास में दर्ज हुई है कि उस एंकर्स को देश का सबसे बड़ा विपक्षी दल और सबसे बड़ा विपक्षी प्लेटफॉर्म अलायंस, वो एक तरह से उनके साथ असहयोग कर रहा है या बायकॉट कर रहा है, जो भी आप कहिए। इस पर तरह तरह की प्रतिक्रिया हुई है। उन एंकर्स ने तो कहा ही है कि ये गलत है उनके साथ, और चूंकि वो सवाल पूछते हैं इसलिए ऐसा किया गया। लेकिन बड़ा हिस्सा समाज में ये कहने वाला है, और गली गली, सड़क पर, स्टेशंस पे, प्लेटफॉर्म्स पे, एयरपोर्ट पर, जहां भी आप जाइए, लोग कहते हैं कि भाई इस तरह के जो एंकर्स हैं वो सत्ता से कभी सवाल नहीं पूछते, सिर्फ विपक्ष से सवाल पूछते हैं। विपक्ष के प्रमुख नेताओं का अपमान ही नहीं करते हैं, उनकी इमेज खराब करने के अभियान का हिस्सा बनते हैं। कई बार तो लोग ये भी कहते हैं कि इस तरह के जो कथित एंकर्स हैं, इनको एंकर्स भी कहना चाहिए या नहीं कहना चाहिए। ये एंकर्स जो हैं समाज में जिस तरह का माहौल पैदा कर रहे हैं, जिस तरह का कलुष, जिस तरह का विद्वेष पैदा कर रहे हैं, वो भयावह है। कई बार इस तरह के जो एंकर्स हैं इनके खिलाफ मामले भी दर्ज हुए हैं। हालांकि कई बार अच्छे पत्रकारों के खिलाफ भी मामले दर्ज हो जाते हैं। एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया की जो टीम है उसके खिलाफ मणिपुर में जो हुआ उसका उदाहरण हम दे चुके हैं। लेकिन इस केस में दोस्तों बड़ी दिलचस्प बात है कि टीवीपुरम के ऑलमोस्ट सभी प्रमुख चैनल हैं जिनके एंकर्स को लिया गया है, लेकिन ये चौदह संख्या क्यों है, ये चौबीस क्यों नहीं है, ये चौंतीस क्यों नहीं है? तो एक सवाल उठ सकता है कि चौदह को किस आधार पर आपने चुना है, क्योंकि जिनको नहीं चुना है उनमें भी बहुत ऐसे हैं। कांग्रेस पार्टी और विपक्ष के लोग जिनको नफरती ब्रिगेड कहते हैं, मैं नहीं कह रहा हूं, ये उनके शब्द हैं, मैं जस्ट उद्धृत कर रहा हूं। तो आखिर नफरत फैलाने वाले जो एंकर्स हैं उनके मुताबिक, पार्टियों के मुताबिक, अलायंस के मुताबिक, तो ये तो और भी बहुत हो सकते हैं उस आधार पर, तो उनको क्यों नहीं चुना गया? एक सवाल मीडिया के अंदर भी ये उठ रहा है। और दूसरी बात, अब जैसे मैं इंडियन एक्सप्रेस का एडिटोरियल देख रहा था आज ही का, इंडियन एक्सप्रेस अपने एडिटोरियल में कहता है कि वो आलोचना भी करता है टीवी की या एंकर्स की, लेकिन वो लास्ट में ये भी कहता है कि ये प्रेस फ्रीडम के खिलाफ जाएगा। अब सवाल इस बात का है कि क्या प्रेस को एक बिल्कुल बायस्ड पत्रकारिता करने की फ्रीडम है। माननीय सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है कि गलती हो जाना ठीक है, लेकिन I mean fake news के खिलाफ तो सुप्रीम कोर्ट भी अपना आब्जर्वेशन दे चुका है। हो सकता है कि कुछ गाइडलाइन भी तय की जाए। तो ये जो एक पहलू है कि किसको प्रेस फ्रीडम कहा जाए और किसको नफरत फैलाने वाली पत्रकारिता कहा जाए, ये एक ऐसा विषय है जिस पर बातचीत होनी चाहिए। और दूसरा जो प्रश्न मीडिया में उठ रहा है एक सेक्शन में, वो ये कि टेलीविजन चैनल हो या मेन स्ट्रीम मीडिया इस देश का हो, आखिर क्या वजह है कि एक ही तरह के समुदायों के लोग टेलीविजन चैनलों में और मेन स्ट्रीम मीडिया के बड़े प्लेटफॉर्म्स पे एक ही तरह के लोग हैं, डाइवर्सिटी ही बिल्कुल नहीं है। एक अनुमान के मुताबिक जो एंकर्स हैं टेलीविजन चैनलों के, जो एडिटर्स हैं, जो उनके मुख्य कर्ता धर्ता हैं, उसमें 90 परसेंट से भी ज्यादा लोग हिंदू अपर कास्ट समुदाय से आते हैं। Hindu upper caste, minorities, SC, ST, OBC, इनकी अगर संख्या देखी जाए तो नदारद है, बिल्कुल गिने चुने लोग हैं और वो भी प्रमुख रोल में नहीं है। तो आखिर ये कैसी डेमोक्रेसी है और कैसा ये मीडिया है जो अपने को वैंगार्ड ऑफ डेमोक्रेसी कहता है, जिसमें देश की 80 फीसदी आबादी के नुमाइंदे ही बिल्कुल नहीं हैं, या अगर हैं तो बिल्कुल नगण्य हैं, उनकी कोई खास भूमिका भी नहीं है। तो एक सवाल यह भी उठाया जा रहा है और बहुत सारे पॉलिटिकल जो पार्टीज हैं वो भी ये सवाल उठा रही हैं, लेकिन जो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो ये सवाल नहीं उठाती या इस सवाल से बचती हैं। वो क्यों बचती हैं मैं नहीं जानता, लेकिन सन 2006 में बाकायदे दिल्ली के बड़े मीडिया प्लेटफॉर्म्स को लेकर एक सर्वे सामने आया था और वो जो सर्वे था उसकी रिपोर्ट जारी की गई थी, पूरे देश में उसको लेकर बड़ी डिबेट हुई थी, उसमें देश के बड़े-बड़े संपादकों ने पार्टिसिपेट किया था। लेकिन उस सर्वेक्षण के जो आंकड़े थे उसकी प्रामाणिकता को, उसकी विश्वसनीयता को किसी ने चैलेंज नहीं किया, लेकिन कोर्स करेक्शन नहीं हुआ। तो मैं समझता हूं कि मीडिया में डाइवर्सिटी का प्रश्न भी आज डिबेट की उस पर जरूरत है। दोस्तों, पार्लियामेंट के स्पेशल सेशन में जो 18 से 22 के बीच में चलेगा और जिसके एजेंडे के बारे में खुलासा पहले नहीं किया गया था और बाद में बताया गया कि इन इन विधेयकों पर बात होगी, साथ में यह भी कहा गया कि parliamentary history, constitutional history, democracy की हिस्ट्री, इस पर भी चर्चा होगी।
लेकिन हमारी जो जानकारी है और जो हमें भी सूत्रों के हवाले कुछ खबर मिल रही है कि ऐसा लगता है कि ये बातें कहने को हैं, इसके अलावा भी कोई बहुत महत्वपूर्ण एजेंडा है इस सरकार का जिसको पब्लिक अभी तक नहीं किया गया है। वो क्या है ये मुझे लगता है कि देश के कुछ ही लोगों को मालूम है जो सत्ताधारी हैं। लेकिन कुछ न कुछ ऐसे चौंकाने वाले, स्तब्ध करने वाले, राजनीति में खलबली मचाने वाले कुछ तो मुद्दे हैं जिसको सत्ता के शीर्ष पदों पर बैठे लोगों ने छुपा रखा है या जिसका खुलासा नहीं किया है। लेकिन जिन चीजों का खुलासा किया है उसमें दोस्तों एक जो विधेयक है वो बहुत महत्वपूर्ण है और डेमोक्रेसी के लिए बेहद खतरनाक भी है, और वो है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के गठन को लेकर, कमिश्नर्स की नियुक्तियों को लेकर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर से लेकर और कमिश्नर तक। अगर ये पास हो गया विधेयक तो माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश की न केवल इसे अवहेलना होगी, न केवल उसको निगेशन उसका होगा, और पार्लियामेंट को अधिकार है, सुप्रीम है पार्लियामेंट, कानून बनाने का अधिकार उसको है। तो कानून अगर बन गया सरकार की इच्छा का कानून, उसकी मर्जी का कानून, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के जितने कमिश्नर्स हैं उनकी नियुक्तियाँ मौजूदा सरकार जिसको चाहे उसको कर देगी, जिसको चाहे उसको वो कमिश्नर बना देगी। क्यों? क्योंकि तब उसमें तीन ही व्यक्ति होंगे नियुक्ति करने वाले लोगों में, जो रिकमेंडेशन भेज देंगे और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की साइन उस पर आ जाएगी। जाहिर है वही एक प्रक्रिया है। प्रधानमंत्री होंगे, उनका कोई कैबिनेट मंत्री होगा और तीसरे विपक्ष के नेता होंगे लोकसभा में। तो तीन लोगों में बहुमत दो का है, एक मंत्री है, एक प्रधानमंत्री है। तो फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में जो नियुक्ति है सरकारी है, और सरकारी कमेटी, इसी पर तो आपत्ति किया था सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि तीन लोग होंगे फिलहाल, जब तक कि कोई फैसला नहीं होता, कानून नहीं इस पर बनता मुकम्मल। एक तो प्रधानमंत्री होंगे जो सत्ता के रिप्रेजेंटेटिव हैं, सत्ताधारी संरचना के, और दूसरा विपक्ष का नेता होगा, और तीसरा देश का चीफ जस्टिस होगा। तो इस तरह से एक संतुलन था, एक संविधान प्रदत्त अधिकार वाला जो एक इस देश का इस देश का जो न्यायालय है उसका चीफ एक प्रधानमंत्री सबसे supreme executive of this country, और तीसरा जो विपक्ष का नेता है। लेकिन अब इसको बदल रही है सरकार, और अगर ये पारित हो गया राज्यसभा से भी, लोकसभा में तो पारित होना अवश्यंभावी है, तो इस देश की डेमोक्रेसी के भविष्य के बारे में हर नागरिक को सोचने की जरूरत होगी। सनातन को लेकर जो एक विवाद खड़ा हुआ था उदय निधि स्टालिन के बयान से, जो उन्होंने एक एसोसिएशन की, राइटर्स एसोसिएशन की एक बैठक में अपने उद्घाटन के समय जो बात कही थी, उसको लेकर वो थमने का नाम नहीं ले रही है। अभी तक भारतीय जनता पार्टी के छोटे नेता, मझोले नेता, कुछ बड़े नेता भी इस पर लगातार बोले जा रहे थे और कह रहे थे कि सनातन के खिलाफ इस तरह की टिप्पणी हम बर्दाश्त नहीं करेंगे वगैरह वगैरह, ये देशद्रोह है, ये समाजद्रोह है, ये धर्म विरोध है वगैरह वगैरह। इस पर सफाई भी आई थी उदयनिधि की तरफ से भी, एम के स्टालिन चीफ मिनिस्टर की तरफ से भी। और बड़ी दिलचस्प बात यह है कि कांग्रेस में बहुत सारे ऐसे नेता जो तमिलनाडु के हैं, उन्होंने भी इस पर बात कही थी। और मुझे याद है कार्ति चिदम्बरम जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं और चिदम्बरम साहब के बेटे हैं पी चिदम्बरम के, उन्होंने तो ये भी कहा था कि इनफैक्ट जो उदयनिधि स्टालिन का बयान है सनातन के खिलाफ, वो उसको उत्तर भारत के लोग इसलिए नहीं समझ पाए या गलतफहमी उनमें पैदा हो गई, मानो वो किसी धर्म के खिलाफ हैं, ये सही नहीं है। क्यों? क्योंकि उनका कहना है कि तमिलनाडु में जो 65-60 ईयर से जो डिस्कोर्स चला आ रहा है सनातन को लेकर, सनातन का मतलब जो दक्षिण भारत में खासकर तमिलनाडु में वो कास्ट सिस्टम को माना जाता है, वर्ण व्यवस्था को माना जाता है, डिस्क्रिमिनेटरी जो यानी भेदभाव करने वाली जो व्यवस्था है उसको वहाँ सनातन बोल देते हैं। तो इसलिए ये समझ का भी फर्क है। उदयनिधि का जो बयान है वो उसका मकसद किसी धर्म विशेष को अपमानित करने का, कलंकित करने का नहीं था। ये दावा उन्होंने इंडिया टुडे नाम के टेलीविजन चैनल को दिए इंटरव्यू में आ, उन्होंने इस ये बात कही थी और वो ऑन रिकॉर्ड सब कुछ है। लेकिन दोस्तों इस पर एक बड़ी बात यह आ गई कि प्रधानमंत्री ने अब इस पर बोला है। पहले उन्होंने बोला था कि इस पर गंभीर ढंग से बात होनी चाहिए, इस पर समझदार नेता बोले, इस तरह की बात कही थी। अब उन्होंने स्वयं बोला है और उन्होंने ये बात जो कही है दोस्तों, ये मेरे पास रिपोर्ट है, चौदह तारीख को उन्होंने मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश में उन्होंने ये कहा कि opposition wants to destroy sanatandharma, यानी विपक्षी जो इंडिया अलायंस है वो सनातन को नष्ट खत्म करना चाहता है। उन्होंने तो ये भी कह दिया अपने भाषण में कि मुंबई में जो बैठक हुई थी इंडिया अलायंस की, उसमें संकल्प लिया गया इस तरह का, यानी सनातन को डिस्ट्रॉय करने का। मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री जी को, चाहे वो चुनावी मोड में हो या किसी आधिकारिक सम्मेलन में हो या कहीं भी हो, प्रधानमंत्री देश का बहुत महत्वपूर्ण पद है, सर्वोच्च एक तरह से कार्यकारी पोस्ट है, कार्यकारी पोस्ट। इस तरह का जो बयान है कि डिस्ट्रॉय करना चाहता है किसी धर्म विशेष को या किसी पंथ को या किसी विचारधारा को, मुझे लगता है इस पर पुनर्विचार करना चाहिए। और इस तरह का बयान कम से कम किसी जिम्मेदार बड़े नेता को नहीं देना चाहिए, क्योंकि कोई डॉक्यूमेंट्री प्रूफ नहीं है कि इंडिया अलायंस की मुंबई बैठक में ऐसा कोई संकल्प लिया गया। ये सनातन की डिबेट है क्या? मुझे यह बात नहीं समझ में आ रही है। एक जर्नलिस्ट के तौर पे, एक देश के नागरिक के तौर पे, और एक ऐसे नागरिक के तौर पे जो हर धर्म का एक तरह से सम्मान करता है, मेरे जैसे आदमी के लिए <clears throat> किसी धर्म के प्रति मेरा असम्मान नहीं है, लेकिन धर्म को मैं आलोचना से परे भी नहीं मानता। देखिए, किसी चीज को कलंकित करना, अपमानित करना अलग बात है, लेकिन आलोचना का अधिकार तो डेमोक्रेसी में एक आदमी का, एक मनुष्य का, एक नागरिक का, एक व्यक्ति कोई भी हो, प्रोफेशनल हो या वो आ, किसी भी बड़े पद पर हो, उसका एक मौलिक अधिकार है, एक फंडामेंटल राइट है। और जब आप किसी की आलोचना करते हैं, उसमें कलुष नहीं होना चाहिए, उसमें एक दुर्भावना नहीं होनी चाहिए, लेकिन सवालात तो खड़ा करना वो तो सबका धर्म है। धर्म की आलोचना भी एक धर्म है। और डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने यही किया। डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो कॉन्स्टिट्यूशन के एक तरह से आई मीन प्रारूप निर्माता हैं, उन्होंने स्वयं विभिन्न धर्मों की आलोचना की। हिंदू धर्म की उनसे ज्यादा मीनिंगफुल, बहुत महत्वपूर्ण आलोचना करने वाला व्यक्ति दूसरा कौन दिखाई देता है? और उनकी जो गंभीर दार्शनिक विवेचना है धर्म पर, वो अभूतपूर्व है। उस पर आज तक देश में चर्चा है, डिबेट है, बहुत सारे कोर्स करेक्शन भी हुए, बहुत सारे नहीं भी हुए। तो इसलिए सनातन पर अगर कोई बात कहता है, क्योंकि पहली चीज तो हमें आज तक ये नहीं समझ में आई बात कि आधिकारिक जो रिकॉर्ड है भारत का कि कौन-कौन धर्म भारत में है, तो भाई यहाँ पर हिंदू धर्म है, यहाँ पर इस्लाम धर्म है, यहाँ क्रिश्चियनिटी है, यहाँ पर पारसी है, यहाँ पर सिख है, यहाँ पर मुस्लिम, सब आई मीन सभी धर्म है, लेकिन सनातन नाम से तो कोई धर्म है नहीं आधिकारिक रिकॉर्ड पर। अगर भारत की जनगणना आयुक्त के कार्यालय से जो डॉक्यूमेंट रिलीज होता है धर्म के विभिन्न लोगों की संख्या का, उसमें सनातन नाम से कोई धर्म ही नहीं है।
तो आप कह सकते हैं कि सनातन हिंदू में ही कुछ है। तो आखिर जो सनातन के अपने को कट्टर समर्थक बता रहे हैं, उनको व्याख्यायित करना चाहिए। समाज में डिबेट एक ले जानी चाहिए कि सनातन क्या है। हम सब जानते हैं कि आर्य समाज जब भारत में उभरा, खासकर उत्तर भारत में, तो बहुत सारे कोर्स करेक्शन उसने हिंदुत्व में या हिंदू धर्म में शुरू किया। जैसे सावरकर इसको हिंदुत्व कहते थे, और हिंदू धर्म भी आप जानते हैं कि ये नया शब्द है, ये वेद पुराण में नहीं है। ये किसी भी महत्वपूर्ण हिंदू, आज के जो हिंदू ग्रंथ माने जाते हैं उनमें कहीं भी हिंदू शब्द नहीं है, क्योंकि ये तो बाद में ये विदेशी जो लोग थे उन्होंने सिंधु नदी से जोड़कर, इंडस से जोड़ करके इधर के रहने वाले लोगों को हिंदू कहना शुरू कर दिया और वह हिंदू हो गया। तो आर्य समाज में भी दो तीन गुट हो गए थे, लेकिन आर्य समाज के संशोधन या सुधारवादी जो हिंदू हिंदू था उसको काउंटर करने के लिए हिंदू में ही एक अपने आप को कहने लगे लोग कि हम तो सनातनी हैं जी, यानी जो और ज़्यादा कट्टर अधिक संकीर्ण हिंदू हो। तो ये जो जो धर्म का जो विवाद है पूरा का पूरा, मुझे लगता है इस पर सनातन के जो प्रवक्ता अपने को आज मान रहे हैं उनको पेश करना चाहिए, ताकि समाज में जो डिबेट हो रही है वो समझा जा सके कि भाई सनातन का क्या मतलब है।